कौन कौन तैयार है रिवीजन के लिए? हाथ उठाओ, ठीक है, जल्दी बताओ, पांच मिनट में जितना अब तक पढ़ा है पांच मिनट में। देखो प्रोजेक्ट O2 क्या है? ऑक्सीजन की जो रिलेटेड चीजें हैं ना, उनकी वो जो किल्लत है उसको दूर करना, उसके लिए चाहे तो प्लांट बनाने पड़े चाहे कुछ भी हो, यानी ऑक्सीजन की आपूर्ति सुरक्षित सुनिश्चित कराना है प्रोजेक्ट O2 for India का उद्देश्य, ठीक है। जीवन वायु उपकरण को किस संस्थान ने विकसित किया? आईआईटी रोपड़ ने। किसने? आईआईटी रोपड़ ने, ठीक है। Medicine from the sky Flipkart और तेलंगाना, फ्लिपकार्ट तेलंगाना, ठीक है, कीवर्ड से ही। उद्देश्य क्या है? दूर दराज के क्षेत्रों में चिकित्सा की आपूर्ति करना, ठीक है बच्चों। इसरो द्वारा निर्मित भारत में वेंटिलेटर स्वस्थ प्राण और वायु, स्वस्थ प्राण और वायु, ठीक है बच्चों। डेल्टा का क्या है? सोलह एक सौ बहत्तर, सोलह एक सौ बहत्तर डेल्टा का, ठीक है। और सोलह एक सौ इकहत्तर का है कप्पा। क्या है बच्चों? कप्पा जो है वायरस का जो कप्पा जो प्रकार है, स्ट्रेन है, उसका नाम है सोलह एक सौ इकहत्तर, यानी कप्पा पहले है और बच्चों डेल्टा बाद में, कप्पा पहले है डेल्टा बाद में, कप्पा पहले है डेल्टा बाद में, ठीक है, कप्पा डेल्टा। और फिर डेल्टा प्लस आया, उसका है ए वाई वन, उसको नाम क्या दिया गया? ए वाई वन नाम दिया गया बच्चों, ठीक है। इलाज के लिए बैंकों ने कहा कितने रुपए तक देंगे? पांच लाख रुपए तक देंगे, बिना कुछ कोलेट्रल के, बिना आपसे कोई सिक्योरिटी में चीज लिए, ठीक है बच्चों। पाकिस्तान की वैक्सीन है पाक वैक, है ना, किसकी मदद से तैयार है? तो एक खाने खराब दूसरे खाने खराब की मदद से तैयार करता है। एक्सरे सेतु क्या है? एक्सरे भेजेंगे भाई डॉक्टर साहब बता दो मुझे कोरोना है या नहीं। एक्सरे सेतु व्हाट्सएप पे एक्सरे भेज रहा हूं, डॉक्टर साहब बता दो मुझे एक्स मतलब खतरा है या नहीं कोरोना का, ठीक है। कोरोना मुक्त ग्राम प्रतियोगिता कहां की है? महाराष्ट्र की है। कहां की है बच्चों? महाराष्ट्र की है, ठीक है, है ना। कोर्बेवैक्स किसकी है दवाई? बायोलॉजिकल ई कंपनी की। कहां की है? हैदराबाद की है। इसको सरकार ने क्या किया? पंद्रह सौ रुपए, पंद्रह सौ करोड़ का अग्रिम भुगतान एडवांस में दिए, पंद्रह सौ करोड़ के भाई आप जल्दी जल्दी बनाओ वैक्सीन, पैसे की कमी है तो ये लो, ठीक है। चलो, मेकशिफ्ट covid 19 अस्पताल का उद्घाटन कहां किया गया अभी हाल ही में? तो हिमाचल के ऊना में, हिमाचल के ऊना में। अपनी वयस्क आबादी को हंड्रेड परसेंट क्या करवा दिया? वैक्सीनेशन करवा दिया वेयान गांव ने। कौन सा गांव बना भारत का पहला? वेयान जम्मू कश्मीर का। कौन सा बच्चों? वेयान जम्मू कश्मीर का। अट्ठाईस परसेंट था अगर वेंटिलेटर आप बाहर से मंगाते हो, इंपोर्ट करते हो अपने लिए, बेचने के लिए नहीं, उस पर जीएसटी कितना कर दिया? बारह परसेंट कर दिया बच्चों, ठीक है, है ना। और जो आपातकालीन स्वास्थ्य सेवाओं में लगी हुई हैं कंपनियां, उनको आरबीआई ने कहा पैसे की कमी होती है तो हम देंगे पचास हजार करोड़, तीन साल के लिए देंगे। कितने के लिए देंगे बच्चों? तीन साल के लिए देंगे, ठीक है बच्चों। आयुष सिक्सटी फोर दवा क्या है? स्पेशली तो मलेरिया की थी, लेकिन किसमें काम आई? कोविड के जो हल के मामले हैं उनमें, ठीक है बच्चों। और ये सीसीआरएएस ने विकसित किया, और ये क्या है? Central Council for Research in Ayurvedic Science, Central Council for Research in Ayurvedic Science में, ठीक है, इसकी फुल फॉर्म है। दवा covid 19 के हल्के और कम गंभीर मामलों के रोगियों पर काम करती है बच्चों, ठीक है। आत्मन एआई क्या है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस एक ऐसा उपकरण है जो आपकी चेस्ट को स्कैन करके बता देगा कि भाई क्या आपको कोरोना के लक्षण है या नहीं, या आपके एक्सरे को देख के बता देगा, ठीक है। डीआरडीओ ने इनमास लेबोरेटरी जो डीआरडीओ की है, बच्चों उसने कौन सी दवाई बनाई है? Two D G. Two D G दवाई किसने बनाई है? डीआरडीओ ने बनाई है। अगर उसमें लेबोरेटरी भी आ जाए तो इनमास लेबोरेटरी ने बनाई है। किसके साथ? डॉक्टर रेड्डीज लैब के साथ मिलकर बनाई है। कहां है डॉक्टर रेड्डीज लैब? हैदराबाद में है। कहां पे बच्चों? हैदराबाद में, ठीक है। किसकी दवाई है? कोरोना की दवा है, वैक्सीन नहीं है, ध्यान रखना। टू डी जी क्या है? कोरोना की दवा है, वैक्सीन है, दोनों है, इनमें से कोई नहीं, तो ये दवा है, मेडिसिन, ठीक है, ध्यान रखना अभी। प्रमुख अभियान युवा शक्ति कोरोना मुक्त अभियान मध्य प्रदेश का है। मिशन हौसला देखो कहां का है? उत्तराखंड का है। Mission Bharat O two challenge IIT Kanpur ने दिया था। सावधान रहें, सेफ रहें, ये बजाज फिनसर्व का है। किसका है? बजाज फिनसर्व का। मारू ग्राम, मारू भाई गुजराती सा लग रहा है तो, तो गुजरात का हो गया मारू ग्राम कोरोना, कोरोना मुक्त पिंड है ना, पिंड, तो ये हो गया पंजाब का। और कोविड फतेह भी कहां का हो गया? पंजाब का, ठीक है बच्चों। यंग वॉरियर अभियान जो है भारत सरकार इसमें है, यूनिसेफ है और युवा है। क्या है बच्चों? युवा है, भारत सरकार है और यूनिसेफ है, ठीक है। मिशन बिगिन अगेन महाराष्ट्र कह रहा है फिर से केस बढ़ रहे हैं, फिर से बिगिन अगेन, दूर रहना शुरू करो और मास्क लगाना शुरू करो। मिशन बिगिन अगेन कहां का है? महाराष्ट्र का है बच्चों, ठीक है। चलो संकल्प अभियान मध्य प्रदेश का है। और जान है तो जहान है अल्पसंख्यक, जान है तो जहान है अल्पसंख्यक मंत्रालय का, ठीक है, ध्यान रखना है भाई। कोविड के दौरान चर्चित शब्द क्या है? एलएमओ, लिक्विड मेडिकल ऑक्सीजन। क्या? Liquid medical oxygen. Number दो DCGI, drugs controller general of India, drugs controller general of India. CoWIN, Covid vaccine intelligence work, Covid vaccine intelligence work. और two D G, two deoxy D glucose, two deoxy D glucose. और ये बनाई किसने थी? इनमास लैब ने। किसकी इनमास लैब? डीआरडीओ की है। Institute of nuclear medicine and allied sciences, institute of nuclear medicine and allied sciences इसका नाम रहेगा बच्चों लैब का, ठीक है। मिशन भारत O two challenge किस आईआईटी का? आईआईटी कानपुर का, ठीक है। मिशन भारत O2 challenge किसका? आईआईटी कानपुर का, ठीक है बच्चों। उत्तराखंड राज्य ने चलाया कौन सा, कौन सा बच्चों? मिशन हौसला अभियान उत्तराखंड की पुलिस ने चलाया, ठीक है। तो covid 19 के लिए जो आयुष घर द्वार, आयुष घर द्वार यानी कम आपके लक्षण, ज्यादा लक्षण नहीं है, तो घर पे ही आपको जिसके बारे में चिकित्सा के बारे में सलाह मिल जाएगी, वो है आयुष घर द्वार। कौन सी योजना है? आयुष घर द्वार, है ना। कोरोना मुक्त, मुक्त पिंड पंजाब का है। कोविड फतेह कहां की है? पंजाब की है। कोविड फतेह भी कहां की है बच्चों? पंजाब की है, ध्यान रखना है, ठीक है। माइलैब डिस्कवरी सॉल्यूशंस एक कंपनी है जिसने बनाई कोविसेल्फ नाम की किट, जिससे घर ही टेस्ट कर सकते हो। कहां कर सकते हो? घर। और इसके ब्रांड एम्बेसडर कौन बन गए? अक्षय कुमार बन गए बच्चों। कौन बन गए? अक्षय कुमार, ठीक है। covid 19 की एंटीबॉडी डिटेक्शन, यानी पहले आपको हुआ है नहीं, एक ऐसी किट बनाई डीआरडीओ ने। किसने? डीआरडीओ ने। उसका नाम है डिप्को वैन। क्या नाम है? डिप्को वैन बच्चों, ठीक है। जम्मू कश्मीर ने ऐसे परिवारों के लिए जिनमें कोरोना से कोई मर गया है, कौन सी योजना शुरू की? एस ए एस सी एम। क्या?
S A S C M, ठीक है। जानवरों के लिए Corona Virus का टीका सबसे पहले रूस ने बनाया, ठीक है बच्चों। किस राज्य ने जन अनुशासन पखवाड़ा, जिसने चिरंजीवी योजना चलाई है ना, मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना या चिरंजीवी स्वास्थ्य योजना चलाई है, जिसने चलाई कौन सी? ऊर्जा मित्र, जो किसान है ना, किसान जिनको, जिन्होंने मीटर का कनेक्शन लिया हुआ है उनको एक हजार रुपए पर मंथ और बारह हजार रुपए सालाना दिए जाएंगे, ठीक है, वो भी उन्होंने ही चलाई, ठीक है। अब मुझे बताओ स्मार्ट किचन योजना किसने चलाई है बच्चों? स्मार्ट किचन योजना किसने चलाई है? स्मार्ट किचन योजना। और नंबर दो पे मां की रसोई, नंबर दो पे मां की रसोई, ये योजनाएं किसने चलाई हैं? जल्दी बताओ बच्चों, दोनों, मां की रसोई और स्मार्ट किचन योजना, ये दोनों योजनाएं किसने चलाई हैं? स्मार्ट किचन योजना चलाई है किसने बच्चों? केरल ने, बिल्कुल ठीक है, केरल ने चलाई है स्मार्ट किचन, जो किचन में क्या है बच्चों, जो मदद देगी पैसे की महिलाओं को, जिससे कि वो अपने किचन को स्मार्ट यानी कि अलग अलग चीजें जो नए नए यंत्र आते हैं उसके खरीदने के लिए उन्हें वित्तीय मदद यानी फाइनेंशियल असिस्टेंस देगी, ठीक है। और दूसरी है मां की रसोई, पांच रुपए में, पांच रुपए में खाना मिल जाएगा किसी गरीब आदमी को, कहां पे? पश्चिम बंगाल में, ठीक है, ध्यान रखना है। उद्देश्य क्या है बच्चों जन अनुशासन पखवाड़े का? कि जो कोविड के मामले हैं उनको कंट्रोल में रखना, क्या? उनको कंट्रोल में रखना, ठीक है। ऑक्सी प्योर क्या है? तो एक ऑक्सीजन बार है ना, ऑक्सीजन बार है जो कि दिल्ली में हवाई अड्डे पे बनाया कि भाई आपको प्योर ऑक्सीजन लेनी है तो थोड़ी देर के लिए आओ, ये मास्क लगाओ, आपको प्योर ऑक्सीजन मिलेगी, ठीक है। तो ऑक्सी प्योर का आपको पता चल गया। संजीवनी वाहन है ना, जैसे संजीवनी जान बचाती है वैसे ही ऑक्सीजन ट्रक वगैरह लॉन्च किए गए जो कि आराम से क्या ला सकते हैं, ऑक्सीजन को ले जा सकते हैं और ला सकते हैं। और झारखंड ने किया है ना, क्योंकि संजीवनी क्या थी, एक तरह से एक झाड़ी थी, है ना, एक तरह से एक झाड़ी थी, ऐसा नहीं था बड़ा पेड़ था, एक झाड़ी थी, उसी तरह से ये हो जाएगा झारखंड। और लिक्विड मेडिकल ऑक्सीजन के लिए जो एक इंडियन रेलवे ने चलाई वो चलाई ऑक्सीजन एक्सप्रेस। क्या चलाई? Oxygen express. पहली ऑक्सीजन एक्सप्रेस कहां से चली? वो चली विशाखापट्टनम से नागपुर, अगर राज्य पूछे तो आंध्र प्रदेश से महाराष्ट्र, ठीक है। विशाखापट्टनम से नागपुर अगर पूछे आंध्र प्रदेश से महाराष्ट्र राज्य का अगर पूछता है। दूसरी कहां बच्चों? बोकारो से लखनऊ, ठीक है। माई मास्क माई सिक्योरिटी कहां का अभियान है बच्चों? मध्य प्रदेश का है ना, माई मास्क माई सिक्योरिटी। यहां भी कोविड को कंट्रोल करना ही इनका उद्देश्य है, ठीक है। सोलह मार्च को टीकाकरण दिवस मनाया जाता है, क्या? विश्व टीकाकरण दिवस मनाया जाता है सोलह मार्च को, ठीक है। चलो, covid 19 को लेकर किस राज्य सरकार ने कारवां पर्यटन नीति, तो महाराष्ट्र ने चलाई है कारवां पर्यटन नीति। और जेल पर्यटन भी कहां की है? जेल पर्यटन भी कहां की योजना है? जो कि पुणे की यरवदा जेल से शुरू हुई है, वो भी महाराष्ट्र की है, ठीक है। कोवैक्स किसकी पहले? संयुक्त राष्ट्र की है। गरीब देशों को टीका देना है, पहला देश कौन सा बन गया? घाना बन गया। पहला कौन सा बना बच्चों? घाना बन गया है, ठीक है। चलो, रामसेवक शर्मा कौन है? एक समिति बनाई कि covid 19 का वैक्सीनेशन प्रोग्राम ठीक चल रहा है नहीं चल रहा है, उसके लिए रामसेवक शर्मा या आर एस शर्मा भी नाम आ सकता है ना। और ये नेशनल हेल्थ अथॉरिटी, ये नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के भी क्या हैं, जो राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण है उसके भी अध्यक्ष हैं। आयुष्मान भारत प्रोग्राम भी इन्हीं की गाइडेंस में चल रहा है, ध्यान रखना है बच्चों, ठीक है। चलो कोनराड संगमा बनाए उसके लिए कि भाई जो कोविड से रिलेटेड चीजें हैं उन पे जीएसटी कितनी कम करनी चाहिए, किस चीज पे कम करनी चाहिए, उसके लिए एक समिति बनाई कोनराड संगमा। क्या है? कोनराड संगमा, ठीक है बच्चों। रक्षिता क्या है? बाइक आधारित एम्बुलेंस है, किसने विकसित किया है? डीआरडीओ ने। कौन से उसे दी है सशस्त्र बल को? ये दी है सीआरपीएफ को। किसको? सीआरपीएफ को। वैक्सीन मैत्री किसकी पहल है? भारत सरकार की है। पहले देश हैं मालदीव और भूटान। कौन से? मालदीव और भूटान, जिसको तहत वैक्सीन दी गई, ठीक है। उद्देश्य क्या है? विभिन्न देशों को, जो हमारे मित्र देश हैं, उन्हें वैक्सीन देना, किसके तौर पे? उपहार के तौर पे, ठीक है बच्चों। चलो, किस राज्य ने covid 19 से परिवार में कमाने वाले के मरने पे एक लाख रुपए देने का वादा किया है? वो दिया है कर्नाटक सरकार ने। किसने? कर्नाटक सरकार ने। और वैक्सीन पासपोर्ट जारी करने का निर्णय किसने लिया है? जापान ने। किसने बच्चों? जापान ने। पिंक बूथ जो है किसके लिए? जो वैक्सीनेशन से, पिंक बूथ का संबंध किससे है? वैक्सीनेशन से संबंधित है। स्पेशली किसके लिए बनाए गए हैं? महिलाओं के लिए। किस राज्य सरकार ने बनाए हैं? योगी सरकार ने बनाए, यानी कि उत्तर प्रदेश की सरकार ने बनाए। ठीक है बच्चों, चलो वैक्सीन ड्राइव कब शुरू की गई? हमारे यहां वैक्सीनेशन प्रोग्राम 16 जनवरी को शुरू किया गया। कब शुरू किया गया? 16 जनवरी को। एम्स के कर्मचारी मनीष कुमार को लगाया गया पहला टीका बच्चों, ठीक है। कोविन पे पहले रजिस्ट्रेशन कराना होता है और इसको केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने क्या किया है? विकसित किया है। Corona virus की उत्पत्ति कहां से मानी जाती है? तो चीन के वुहान शहर से। कहां से? वुहान शहर से, ठीक है। इसका स्रोत क्या है? SARS CoV two, SARS CoV two virus इसका स्रोत है बच्चों, ठीक है, सोर्स है, ध्यान रखना है। कौन सा अंग मुख्यतः प्रभावित होता है? फेफड़ा सबसे ज्यादा प्रभावित होता है ना, इसलिए तो मतलब सीटी स्कैन या एक्सरे कराया जाता है जिससे फेफड़े की जानकारी हो जाए कि कितना ये क्या है, कितना ये अफेक्टेड हुआ है, ठीक है बच्चों। जनवरी, चलो ये वाले रहने दो भैया, ज्यादा दो तीन क्वेश्चन ये जरूरी नहीं है करने, है ना, कि कब किया गया। चलो ये ध्यान रखो बस कि भाई हाँ, पहला लॉकडाउन कब लगाया गया हमारे यहाँ? पहला लॉकडाउन कब लगाया गया पूरे देश के तौर पे? ये बताओ, पूरे देश के तौर पे पहला लॉकडाउन किस तारीख को लगाया गया? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 22 फरवरी 2020, 22 मार्च 2020, 22 अप्रैल 2020, जल्दी बताओ कब लगाया गया? 22 मार्च 2020 से, है ना, 22 मार्च 2020, बिल्कुल ठीक है भाई, बिल्कुल ठीक है। और महामारी घोषित करने वाला पहला राज्य बना हरियाणा, ठीक है। बस दो मिनट की क्लास और है। कोर्सेरा की ग्लोबल स्किल रिपोर्ट में हमारा कितना नंबर है? सड़सठ नंबर है। ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रिपोर्ट में हम कौन से नंबर पे हैं? बीसवें पे हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका पहले पे है, ठीक है। वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स में हम हैं चौथे नंबर पे और इंडोनेशिया पहले नंबर पे। वैश्विक शांति पुरस्कार, शांति सूचकांक होगा बच्चों, ये शांति सूचकांक 2021।
इक्कीस में हम कौन से नंबर पे हैं? 135वें नंबर पे हैं। और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में हम हैं सिक्सटी थर्ड नंबर पे। किस पे हैं बच्चों? ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में है हम सिक्सटी थर्ड नंबर पे। और एक हमारे इंडिया का होता है ease of living, ease of living, उसमें पहले नंबर पे क्या है? क्या है बच्चों? बेंगलुरु। क्या है? बेंगलुरु शहर है पहले नंबर पे। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में हम पहली बार आए हैं 48वें नंबर पे। जारी किसके द्वारा किया जाता है? विश्व वैश्विक बौद्धिक संपदा संगठन, जिसे बोलते हैं वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन, जो कि जिनेवा में, ठीक है। मानव विकास सूचकांक यानी ह्यूमन डेवलप इंडेक्स में हम कितने पे हैं? एक सौ इकतीसवें नंबर पे हैं। विश्व खुशहाली रिपोर्ट बताई भाई, ये है एक सौ उनतालीसवीं। कौन सी है? एक सौ उनतालीसवीं हमारी रैंक है। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स और ग्लोबल जेंडर गैप, तो जेंडर गैप में हम हैं 140 पे। मैंने बताया था ना, एक एक आदमी को चार चार लड़के चाहिए, लड़कियां एक भी चाहिए ही नहीं, तो वो है क्या? ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स। और वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम जो है उसमें हम 142वें नंबर पे, कितने पे? 142 पे। लोकतंत्र सूचकांक में हम तिरपनवें नंबर पे बच्चों, कितने पे? तिरपन पे। Performance on climate change index, climate change में हम 10वें नंबर पे हैं। और जो क्लाइमेट का रिस्क है, क्लाइमेट से सबसे ज्यादा रिस्क होने वाले कंट्रियों में हम 7वें नंबर पे हैं। कितने पे? 7वें नंबर पे बच्चों, ठीक है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स में हम चौरानवे में नंबर पे हैं। कितने पे? चौरानवे में। करप्शन परसेप्शन इंडेक्स जो कि किसके द्वारा? ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के द्वारा जारी किया जाता है, उसमें हम छियासीवें नंबर पे हैं। कितने पे? छियासीवें। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स जो लेटेस्ट है उसमें हम नब्बेवें नंबर पे हैं। और फायर पावर इंडेक्स और एक दूसरा भी है मिलिट्री डायरेक्ट इंडेक्स, दोनों किससे संबंधित है कि किस मिलिट्री की, किसकी सेना की ज्यादा ताकत है, उसमें हम चौथे नंबर पे हैं दोनों में ही। किसमें बच्चों? उसमें दोनों में ही हम चौथे नंबर पे हैं। इसमें फायर पावर में पहले नंबर पे यूएसए है, लेकिन अगर मिलिट्री डायरेक्ट वाले की बात करें तो उसमें पहले नंबर पे चाइना है। कौन है पहले नंबर पे? उसमें चाइना है, ठीक है। अब मुझे एक क्वेश्चन आप बताओगे लास्ट में, एक क्वेश्चन आप बताओगे कि कोवैक्स पहल के तहत, कोवैक्स पहल के तहत पहली बार वैक्सीन पाने वाला देश कौन सा है? पहली बार वैक्सीन पाने वाला देश कौन सा है, ये आप बताओगे। और साथ में भाई अगर क्लास ठीक लगी हो तो जाते जाते एक लाइक का बटन आप दबा के ही जाओगे आज, ठीक है। कोवैक्स पहल के तहत पहली बार वैक्सीन, तो बच्चों ये आपको थोड़ा सा भी याद हुआ होगा ना, तीस परसेंट जो रिपीट किया है उससे थोड़ा सा तो याद हुआ होगा। एक बार आप और कर लेना बस इसे, एक बार इसकी पीडीएफ और पढ़ लेना, फिर एक बार वो जो दस मिनट वाली क्लास है ना, दस मिनट वाली, तो देखो लास्ट में हमने दस ही मिनट में कर लिया होगा, बस लास्ट में कर लिया होगा ना दस मिनट में, तो दस मिनट वाली क्लास में एक बार इसे और कर लेंगे, ठीक है। अगर दो बनेंगी इसकी क्लास, जैसे एक और है तो दोनों को दस दस मिनट में कर लेंगे, तो दस मिनट तो ज़्यादा नहीं है रिवीजन करने के लिए मेरे ख्याल से, उतने में तो आप पीडीएफ से ही पढ़ पाओगे, है ना। पीडीएफ ढूंढोगे भी कहाँ है, फोन में भी देखोगे, इतने में तो दस मिनट की वीडियो अपने कान के पास रखो, बेशक उसकी तरफ देखो भी मत तो भी हो जाएगा, ठीक है।
घाना, बिल्कुल ठीक है बच्चों, घाना सभी का आपका रिप्लाई है और वो बिल्कुल ठीक है। चलो तो आज के लिए इतना ही बच्चों। जो आज की क्लास थी वो संडे हो जाएगी सुबह साढ़े पांच बजे वाली, उसके लिए परेशान मत होना, ठीक है। और फिर 20 तारीख तक की बात है बच्चों, 20 तारीख के बाद तो केवल और केवल जीडी और यूपीएसआई पे ऐसे ही लगेंगे जैसे हाथ धो के अभी इनके पीछे पड़ रहे हैं, ठीक है, जो हमारे वरदान बैच वाले हैं। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।